अब हम लोग देखने वाले हैं मैरिज से रिलेटेड जितने भी ONEWORDSUBSTITUTION है जो कि SP BAKSHI में दिए गए हैं, सारे ONEWORDSUBSTITUTION को देखने वाले हैं, ज़्यादा नहीं है, ठीक है। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद आपको SP BAKSHI देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आपके पास SP BAKSHI नहीं भी हो तो ये वीडियो से एक आप काम चला सकते हैं, आपका एग्ज़ाम अच्छा हो जाएगा। तो देखते हैं पहला वर्ड मैरिज से रिलेटेड। सबसे पहला वर्ड है एडल्ट्री। एडल्ट्री का मतलब क्या होता है? The practice of having extra marital relations और अफेयर्स। इसका मतलब ये होता है कि वाइफ के होते हुए भी किसी, किसी और के साथ भी रिलेशनशिप में रह, रहने को क्या बोलते हैं? एडल्ट्री बोलते हैं, ठीक है। एडल्ट से आया एडल्ट्री, ऐसे करके याद रख सकते हैं आप। नेक्स्ट है हमारा एलिमोनी। एलिमोनी का मतलब क्या होता है कि an allowance paid to wife on divorce. Divorce के वक्त जब, अ, वाइफ को कुछ पेड किया जाता है, अलाउंस दिया जाता है, उसी को बोलते हैं एलिमोनी, ठीक है। कुछ पैसे दिए जाते हैं डाइवोर्स के टाइम पे, उसी को बोलते हैं एलिमोनी। नेक्स्ट है हमारा बाईगेमी। तो बाई का मतलब होता है दो, मोनो का मतलब होता है वन, गैमी का मतलब होता है मैरिज, ठीक है, शादी। तो बाईगेमी का मतलब क्या होगा? जिसका दो शादी होगा, ठीक है। तो the practice of having two wives और हस्बैंड एट ए टाइम, यानी कि जिसकी या तो दो बीवियां होंगी या फिर और लेडी है तो उसके दो हस्बैंड होंगे, उसके लिए यूज़ करते हैं बाईगेमी। नेक्स्ट है हमारा सेलिबेसी। सेलिबेसी का मतलब क्या होता है? State of abstention from marriage, यानी कि जो ब्रह्मचारी हो जाते हैं, ठीक है, जिनको शादी और सेक्सुअल रिलेशन में कोई इंटरेस्ट नहीं होता है, उनके लिए यूज़ करते हैं सेलिबेसी। और इससे रिलेटेड एक सिनोनिम्स क्या है? चेस्टिटी, ठीक है। तो ये इसका सिनोनिम्स है, इसको भी याद रखना है आपको। नेक्स्ट है हमारा कॉन्क्यूबिनेज। कॉन्क्यूबिनेज का मतलब क्या होता है? Live in relationship a man and woman living without being married, यानी कि हम लोग जो, अ, लिव इन रिलेशनशिप बोलते हैं उसी का और एक सिनोनिम्स क्या है? कॉन्क्यू-, कॉन्क्यूबिनेज, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा वर्ड मिसोगेमिस्ट। गैमी का मतलब, अ, कर चुके हैं हम लोग, गैमी का मतलब होता है मैरिज, और मिसो जो है ये एक नेगेटिव वर्ड की तरह यूज़ होता है, ठीक है। मिसो जहाँ पे भी आ गया यानी कि उसका उल्टा होगा। तो गैमी मतलब मैरिज, जो मैरिज नहीं करना चाहेगा या मैरिज से नफरत करता होगा उसके लिए यूज़ करते हैं मिसोगेमिस्ट, ठीक है। मिसो का मतलब होता है हेट करना, नफरत करना, तो वन हु हेट्स मैरिज उसको बोलते हैं, उनके लिए यूज़ करते हैं मिसोगेमिस्ट। नेक्स्ट है हमारा मैट्रीमोनी। तो मैट्रीमोनियल साइट आप सुने ही होंगे। तो मैट्रीमोनी का मतलब क्या होता है एक्चुअली? मैट्रीमोनी का मतलब होता है मैरिज, शादी, ठीक है। तो स्टेट ऑफ बीइंग मैरिड उसी को बोलते हैं मैट्रीमोनी या फिर शादी, या फिर, अ, उसी को बोलते हैं मैट्रीमोनी। नेक्स्ट है हमारा मोनोगेमी। तो मोनो अभी थोड़ी देर पहले बात की है कि मोनो का मतलब होता है वन और बाई का मतलब होता है टू, गैमी का मतलब होता है मैरिज। तो जिसके एक शादी हुआ हो उसके लिए यूज़ करते हैं monogamy. The practice of marrying one at a time, ठीक है। एक शादी होने को क्या बोलते हैं? मोनोगेमी बोलते हैं। नेक्स्ट है हमारा पॉलीगेमी, ठीक है, मोनोगेमी हो गया, बाईगेमी हो गया, उसके बाद पॉली, पॉली का मतलब होता है मोर देन टू, ठीक है, तो पॉलीगेमी का मतलब क्या हो जाएगा, मोर देन वन और टू भी बोल सकते हैं, ठीक है। The practice of marrying more than one wife at a time, यानी कि जिनके एक से ज़्यादा वाइफ हो, तो अगर दो हैं तो बाईगेमी बोल सकते हैं, लेकिन दो से ज़्यादा हो जाएंगे तो क्या बोल सकते हैं, पॉलीगेमी बोल सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा पॉलीएंड्री, ठीक है। अब एंड्रो जो वर्ड है ये मेल के लिए यूज़ होता है, तो एंड्रो का मतलब क्या होगा, पॉली एंड्री। पॉली का मतलब more than, more than one, more than two man, या फिर uh, ये बोल सकते हैं, ठीक है, मोर देन टू या फिर मोर देन वन बोल सकते हैं। एंड्री, एंड्रो का मतलब होता है मैन, तो जिस, जिसके क्या होंगे, the practice of marrying more than one husband at a time, जिसके एक से ज़्यादा हस्बैंड होंगे उनके लिए यूज़ करते हैं पॉलीएंड्री, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा इस स्पिंस्टर। स्पिंस्टर का मतलब क्या होता है, an older women who is not married. जैसे गांव वगैरह में, शहर वगैरह में बहुत, बहुत सारे ऐसे भी लोग होते हैं जिनकी एज तो हो चुकी होती है लेकिन उन, उनकी शादी नहीं हुई होती है, तो उसके लिए यूज़ करते हैं स्पिंस्टर, ठीक है। और ये वाला पॉलीएंड्री आप फिर से दिमाग में बैठा लीजिए, पॉलीएंड्री बहुत बार पूछा जाता है। पॉली मतलब मोर देन वन और एंड्री का मतलब क्या हो जाएगा कि मोर देन वन क्या है, उनके हस्बैंड है, ठीक है, तो वो हो जाएगा पॉलीएंड्री, ठीक है। तो ये सारे वर्ड थे जो कि SP BAKSHI में दिए गए थे, ठीक है, ज़्यादा नहीं, ग्यारह ही वर्ड SP BAKSHI में दिए हुए हैं मैरिज से रिलेटेड। तो अगर वीडियो अच्छा लगा तो please hit the like button, और ये सारे वीडियो जो सजेशंस में आ रहे हैं इसको भी आप चेकआउट कर सकते हैं। Thank you so much for watching.